हेलो बच्चों, आज मैं आपको कक्षा नौवीं जिसका विषय है गणित, इसकी वर्कशीट नंबर 74 समझाऊंगी, जिसकी डेट है मेरे पास 18 January 2021। ये इस मंथ की हमारे पास फर्स्ट वर्कशीट है 74, है ना। देखो आपके पास इसमें क्या मिला है आपको, चैप्टर नंबर 7 की रिवीजन मिली है त्रिभुज की। और कौन कौन सी वर्कशीट इससे रिवाइज होगी आपकी, 28, 29, 30 और 31, ठीक है। ये सारी वर्कशीट्स हमने पहले भी कर रखी है, 28, 29, 30 और 31, तो इन सबके लिंक मैं जो है आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, ठीक है। साथ के साथ ये चैप्टर भी मैंने आपको करवा रखा है, चैप्टर नंबर 7 एनसीईआरटी से, ठीक है ना, तो उसकी लिंक भी मैं आपको दे दूंगी, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं वर्कशीट। पहले वर्कशीट देखते हैं कितने क्वेश्चन है हमारे पास। एक पहला प्रश्न है जिसमें हमारे को ये रिक्त स्थान दे रखे हैं, ठीक है। दूसरा ये एमसीक्यू आपको एक टिक लगाना है, तीसरा भी वही है। उसके बाद तीन क्वेश्चन हैं जो आपको पूरे पूरे सॉल्व करने हैं, ठीक है। चलिए देखते हैं। तो क्वेश्चन नंबर 1 आपके पास यहाँ पर है, रिक्त स्थान भरिए। तो चार दे रखे हैं। फर्स्ट देखते हैं, किसी त्रिभुज की बराबर कोणों की सम्मुख भुजाएं डैश होती हैं। तो आपसे क्या कह रहा है यहाँ पर, अगर एक त्रिभुज हो आपके पास, जैसे कि मैं एक त्रिभुज यहाँ पर बना लेती हूँ, पी क्यू आर नाम दे देते हैं हम इसको, आप कोई भी दे सकते हो। इसके दो बराबर कोण है, तो मैंने ये दोनों बराबर ले लिए, ठीक है। तो आप कोई सी भी दो कोण बराबर ले सकते हो, मैंने ये दोनों ले लिए। अब जब ये दो कोण बराबर है तो फिर इसकी ये दोनों भुजाएं बराबर होंगी, क्योंकि जो सम्मुख भुजाएं होती है वो क्या होती है, बराबर होती है, ठीक है। चलिए सेकंड देखते हैं, एक समबाहु त्रिभुज के सभी कोण डैश होते हैं। तो समबाहु त्रिभुज के तो तीनों जो हमारी भुजाएं हैं वो बराबर होती है ना, तो उसके कोण भी बराबर होते हैं। और वो कितने डिग्री के होते हैं, वो होते हैं हमारे पास सभी कोण 60 डिग्री के होते हैं, ठीक है। सी पार्ट देखते हैं, कह रहे हैं समकोण त्रिभुज एबीसी और समकोण त्रिभुज डीईएफ में यदि एबी ईएफ के बराबर तथा एसी डीई के बराबर है तो त्रिभुज एबीसी सर्वांगसम होगा। त्रिभुज, इस त्रिभुज का नाम आपको लिखना है। तो पहले हम पता है क्या करते हैं, दो समकोण त्रिभुज बना लेते हैं, ठीक है। अब मैंने यहाँ पर नाम दे दिया एबीसी और यहाँ पर नाम दे दिया मैंने डीईएफ। अब देखो आपसे कह रहा है कि जो ये एबी है ना, ये इस ईएफ के बराबर है और जो एसी है ना वो डीई के बराबर है। अब आपको ए बी सी के साथ दूसरा त्रिभुज का नाम लिखना है। तो नाम लिखने में ना कई बार कंफ्यूजन होती है कि पहले कौन सा लिखना है, डी लिखना है, ई लिखना है या एफ लिखना है। तो देखो ध्यान से, ए के साथ यहाँ पर ई बराबर है और यहाँ पर भी ए के साथ ई है।
ठीक है ना, ए के साथ, अच्छा यहाँ पर डी आपको दे रखा है, एक मिनट रुको। तो देखो बी के साथ हमने एफ ले लिया, ठीक है, तो कौन सा हो गया यहाँ पर आपके पास ई, ठीक है ना, ए के साथ ई आ गया, बी के साथ एफ आ गया और सी के साथ आपके पास डी आ गया, ठीक है। तो ट्रायंगल का त्रिभुज का नाम आपके पास यहाँ पर आ गया, ठीक है ना। अब देखो डी पार्ट में कह रहा है त्रिभुज पी क्यू आर में यदि पी क्यू पी आर है तो अब यही वाला त्रिभुज ले लेते हैं। इस बार हमारे को भुजाएं बराबर दे रखी है, तो कह रहा है दो कोण बताओ कौन कौन से बराबर होंगे, तो सम्मुख भुजाएं बराबर हैं ये, तो इसके जो सम्मुख कोण है वो ही बराबर होंगे, तो क्यू और आर, ठीक है। चलिए प्रश्न एक आपका हो गया। दूसरा प्रश्न देखते हैं, कह रहा है निम्न में से कौन सी कसौटी त्रिभुज की सर्वांगसमता की कसौटी में से नहीं है। तो देखो कसौटियां हमने की थी ना चार, अब यहाँ दे तो चार ही रखी है लेकिन उनमें से कोई एक नहीं है, तो ये तो थी, ठीक है, A S A, S S S भी थी और आर एच एस भी थी, सिर्फ एक ये ऐसी कसौटी है जो नहीं होती सर्वांगसमता की, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, कह रहा है ए एस ए कसौटी को ले सकते हैं। देखो ए एस ए कसौटी को ना हम ये भी लिख सकते हैं ए ए एस, क्यों? क्योंकि इसमें भी तो दो कोण और एक भुजा है और इसमें भी दो कोण और एक भुजा है। यहाँ तो देखो तीनों कोण है, ये तो नहीं ले सकते, और ये तो भूल ही जाओ फिर आप, तो दो कोण और एक भुजा है ना इसमें, तो हम इसको ये भी कह सकते हैं, ठीक है। चलिए अब आते हैं क्वेश्चन नंबर फोर पे जो हमको पूरा हल करना है। तो यहाँ पर आपसे वो क्या कह रहे हैं, ए बी एक रेखाखंड है और पी इसका मध्य बिंदु है। डी और ई रेखाखंड ए बी के एक ही और स्थित दो बिंदुओं बिंदु इस प्रकार है कि कोण बी ए डी जो है ना वो कोण ए बी ई के बराबर है और जो कोण ई पी ए है वो कोण डी पी बी के बराबर है। दर्शाइए कि त्रिभुज ए डी ए पी जो है वो सर्वांगसम है त्रिभुज ई बी पी के और ए डी जो है वो बी ई के बराबर है, ठीक है। तो देखो अब हम इसमें क्या करने वाले हैं, पहले क्वेश्चन को समझ लेते हैं कि ए बी जो ये रेखाखंड है ना, पी इसका मध्य बिंदु है। मध्य बिंदु मतलब अब जो ए पी है ना वो पी बी के बराबर हो जाएगी। मध्य बिंदु उसे तो कहते हैं कि दो बराबर भागों में काट के जाए तो वो काट देगी। अब वो कह रहा है कि जो डी और ई है ये रेखाखंड के एक ही और स्थित दो बिंदु इस प्रकार है कि जो ये वाला कोण है और जो ये वाला कोण है ये दोनों बराबर है। उसी तरीके से जो ये वाला कोण है और जो ये वाला कोण है वो दोनों भी बराबर है, ठीक है। अब आपको क्या बताना है, आपको ये सिद्ध करना है यहाँ पर कि जो ये वाला त्रिभुज है, जो ये टेढ़ा सा बना हुआ है ना ऐसे।
ये ये वाला त्रिभुज जो है पूरा वो इस वाले त्रिभुज के सर्वांगसम है। अब सर्वांगसम के लिए तो तीन चीजें चाहिए मुझको, तीन चीजें मिल जाएंगी तो मैं कर सकती हूँ, ठीक है ना। तो चलिए वही करते हैं। देखो एक चीज पहले आप यहाँ पर देखो, अगर मैं इस वाले त्रिभुज की बात करती हूँ तो इसमें ये वाला कोण जो है, ये वाला कोण रह रहा है आने से, अगर ये भी जुड़ जाए तो ये पूरा कोण बन जाएगा इस त्रिभुज का। उसी तरीके से अगर मैं इस वाले त्रिभुज की बात करती हूँ तो उसमें भी यही वाला कोण है, और अगर ये जोड़ दूं तो फिर ये पूरा बन जाएगा, है ना। तो त्रिभुज के कोण बन जाएंगे ना ये दो। तो हम पता है क्या करते हैं, वो ही जोड़ लेते हैं। अब हम वो जोड़ेंगे कैसे, देखो आपको ये तो दे ही रखा है कि त्रिभुज में जो ये कोण ई पी ए है वो किसके इक्वल है, डी पी बी के, है ना। ये तो आपको दिया है ना। अब आप पता है क्या करो, इसमें भी किसको जोड़ दो, ई पी डी को। किस वाले को, ई पी डी, इस वाले को, ये जो मैं शेड कर दूं, और इधर से भी इसमें भी जोड़ दो। दोनों में ना मैंने ये वाला कोण जोड़ दिया। अब ये एक तो ये पूरा बन गया और एक बार ये पूरा बन जाएगा, ठीक है। तो ये बन गया हमारे पास डी पी ए बराबर ई पी बी। चलिए अब हम क्या करते हैं, जो त्रिभुज हमको सर्वांगसम करने हैं उनको लिख लेते हैं। ये दो त्रिभुज है। देखो एक चीज तो हमें पहले ही पता है कि ए पी जो है वो किसके बराबर होगी, पी बी के। क्यों? क्योंकि ये मध्य बिंदु है, हमें दे रखा है ये कि पी एक मध्य बिंदु है, ठीक है ना। अब दूसरी चीज हम क्या लें, तो एक चीज और हमको दे रखी है, कौन सी, बी ए डी जो है कोण वो ए बी ई के बराबर है। ये वाला कोण ये भी तो इन्हीं त्रिभुज में है, तो ये भी हमें दिया है। चलो दो चीज तो हमको मिल गई। अब रहती है एक चीज, एक चीज अभी हमने यहाँ पर की तो है, इसको वन मान लेते हैं। तो डी पी ए जो है वो किसके बराबर है आपके पास, ई पी बी के, ठीक है। ये हम कहाँ से लिया, हमने समीकरण एक से लिया, ठीक है। तो इसका मतलब त्रिभुज जो है हमारे पास डी ए पी, ठीक है ना, वो क्या हो जाएगा हमारे पास यहाँ पर सर्वांगसम हो जाएगा त्रिभुज किसके, ई बी पी के। और कौन सी कसौटी से होगा, एंगल साइड एंगल, मतलब कोण भुजा कोण से, क्योंकि इसमें दो कोण और एक भुजा है। चलिए पहला पार्ट तो हो गया। अब दूसरे पार्ट में कह रहा है आपसे कि एडी को बीई के इक्वल प्रूफ करो। तो आप ध्यान से देखो, ये तो उन्हीं दो त्रिभुज की भुजाएं हैं जिसको अभी हमने सर्वांगसम किया है। अब जब वो त्रिभुज ही सर्वांगसम हो गए तो ये भुजाएं तो बराबर होंगी ही होंगी सीपीसीटी से।
है ना। तो ये तो हमारा ऐसे ही आ गया कि ये सीपीसीटी से बराबर हो गई, ठीक है। तो इसी के साथ ये क्वेश्चन फोर खत्म हो गया है। अब आते हैं अब अपने क्वेश्चन फाइव पे। देखो यहाँ पर आपसे कह रहा है एक समकोण त्रिभुज एबीसी में जिसका कोण सी समकोण है, एम कर्ण एबी का मध्य बिंदु है, सी को एम से मिलाकर डी तक इस प्रकार बढ़ाया गया कि डीएम जो है वो सीएम है। बिंदु डी को बिंदु बी से मिला दिया जाता है, दर्शाइए कि। देखो क्वेश्चन क्या कह रहा है, पहले उसको समझते हैं। आपसे कह रहा है कि ना आप पे एक ही त्रिभुज था ये वाला एबीसी, जिसमें ये नब्बे डिग्री का था, ठीक है। अब यहाँ पर एक बिंदु थी एम जो एबी की मध्य बिंदु थी। अब जब ये मध्य बिंदु है तो इसका मतलब A M is equal to M B होगा, ठीक है। अब इससे इन्होंने क्या किया, एम को सी से मिला दिया, तो चलो हम भी मिला देते हैं, और इसको आगे बढ़ा दिया डी तक। अब डी से इस बी को मिला दिया, तो अब जो ये एम है ना, ये ए बी की मध्य बिंदु तो है ही है, साथ के साथ ना ये सी डी की भी मध्य बिंदु बन गई। कैसे बन गई? क्योंकि उन्होंने लिख के दिया कि जो डीएम है ना वो सीएम के बराबर है। अब जब ये दोनों बराबर हैं तो इसका मतलब ये मध्य बिंदु ही तो होगी, तभी तो ये दोनों बराबर है, है ना। अब आपको सिद्ध क्या करना है, यहाँ पर क्या दर्शाना है, देखो आपको ये दर्शाना है कि जो त्रिभुज आपके पास ए एम सी है, ये वाला, ये सर्वांगसम है किसके, ये सर्वांगसम है आपके पास बी एम डी के। तो तीन चीजें चाहिएंगी, तो चलिए पहले हम लिख लेते हैं यहाँ पर कौन कौन से त्रिभुज की बात कर रहे हैं हम, ए एम सी और त्रिभुज बी एम डी की। तीन चीजें कौन कौन सी ले, देखो एक चीज तो आपको पता ही है कि जो ए एम है वो किसके, बी एम के बराबर है, ये तो आपको पता है इसके अंदर। क्यों? क्योंकि एम जो है वो ए बी की मध्य बिंदु है। एक चीज तो हमको मिल गई। अब दूसरी चीज, एक और चीज हमारे पास यहाँ पर है, वो क्या है हमारे पास कि जो हमारे पास सी एम है वो डी एम के बराबर है, ये हमको दिया हुआ है, ठीक है। अब रह गई है एक चीज और लेनी, तो अब एक चीज और कौन सी ले, तो देखो जो ये वाले दो कोण है, कौन कौन से की बात कर रही हूं मैं, ए एम सी की और बी एम डी की। ये रेखाखंड ए बी और सी डी के काटने से बने शीर्षाभिमुख कोण है ना, और शीर्षाभिमुख कोण क्या होते हैं, वो बराबर होते हैं। तो इसका मतलब ए एम सी जो है वो किसके बराबर है आपके पास, कोण, कौन सा कोण हम लेने वाले हैं यहाँ पर, बी एम डी, ठीक है। और यहाँ रीजन में क्या लिखेंगे हम, रेखाखंडों ए बी और सी डी के काटने से बने शीर्षाभिमुख कोण है, ठीक है। तीनों चीजें मिल गई हमको। अब जब तीनों चीजें मिल गई तो त्रिभुज ए एम सी जो है वो सर्वांगसम हो जाएगा त्रिभुज बी एम डी के। अब कौन सी कसौटी से होगा, अगर हम यहाँ पर कसौटी देखें तो, तो दो भुजा ली हमने, एक कोण लिया है ना, तो साइड एंगल साइड से हो जाएगा, ठीक है। चलिए एक पार्ट तो हो गया। अब इसी के साथ साथ ना मैं दो चीजें और यहाँ पर लिखना चाहूंगी, वो क्या, देखो जब ये दोनों त्रिभुज सर्वांगसम हो गए तो ए सी जो है वो बी डी के बराबर होगा और जो कोण ए सी एम है वो कोण बी डी एम के बराबर होगा। कैसे? सीपीसीटी से। वैसे तो मुझको ये यहाँ नहीं चाहिए फर्स्ट पार्ट में, पर आगे वाले पार्ट में ये काम आने वाला है, इसलिए मैंने इसको अभी लिख दिया है, ठीक है, ठीक है ना। अभी हमने लिख तो लिया है, जब आगे काम आएगा तब देख लेंगे। चलिए सेकेंड पार्ट देखते हैं अब हम। देखो सेकेंड पार्ट में आपसे वो कह रहा है कि जो डीबीसी कोण है, डीबीसी कोण, ये पूरा कोण, ये समकोण है, आपको ये बताना है। अब इसको समकोण कैसे करें, तो देखो अभी आपने पीछे लिखा जो आपके पास ए सी एम है वो आपके पास बी डी एम के बराबर है। ए सी एम ये वाला कोण किसके बराबर है आपके पास, बी डी एम के, इस वाले कोण के। पर ये वाले दोनों कोण तो कौन से कोण है, ये तो मेरे एकांतर कोण हुए ना, ठीक है। तो अगर मैं यहाँ पर ये लिखूं कि जो ए सी एम और कोण बी डी एम एकांतर कोण है, और एकांतर कोण तो बराबर होते हैं, और एकांतर कोण बनते कब है, जब दो समांतर रेखा हो और एक तिर्यक रेखा हो, है ना, ठीक है ना। तो यहाँ लिख देते हैं और एकांतर कोण बराबर होते हैं, तो इसका मतलब अतः तो फिर तो यहाँ पर ये आ जाएगा कि जो हमारा डी बी है, जो डी बी है वो समांतर है किसके, ए सी के। तो ये दोनों भुजाएं जो है वो मेरी समांतर भुजाएं हो गई। अब जब ये दोनों भुजाएं मेरी समांतर भुजाएं हैं तो फिर जो ये दोनों कोण है, कौन कौन से कोण, डी बी सी और कोण ए सी बी, ये तो मेरे 180 डिग्री होंगे। क्यों? क्योंकि ये जो है एक ही साइड पे है, समांतर भुजाओं के जो एक साइड पे दो कोण बनते हैं, है ना, अंदर जो दो कोण बनते हैं वो 180 होते हैं, जिसको हम इंग्लिश में को इंटीरियर एंगल्स भी बोलते हैं, ठीक है ना। अब देखो ये वाला तो आपको पहले से ही पता है 90 डिग्री है, पता है ना, क्योंकि वो तो ये तो हमें दे ही रखा था ना कि जो सी जो है वो मेरा समकोण है, तो इसको मैंने 90 लिख दिया। अब डीबीसी को ऐसे ही रहने दो और इस 90 को आप इधर ले जाओ, तो लो आपका डीबीसी कितना आ गया 90 डिग्री। और आपको यही तो सिद्ध करना था कि जो आपका डीबीसी है वो क्या है आपके पास, एक समकोण है, तो वो हमने यहाँ पर सिद्ध कर दिया, ठीक है ना। चलिए थर्ड पार्ट देखते हैं अब हम। फिर थर्ड पार्ट में आपको दो त्रिभुजों को क्या करना है, सर्वांगसम करना है, ठीक है। कौन कौन से त्रिभुज लेने हैं, त्रिभुज डी बी सी और त्रिभुज ए सी बी। देखे पहले आकृति में देखें, देखो D B C, D B C ये पूरा जिसमें नब्बे डिग्री बनना है, और दूसरा आपके पास ए सी बी ये वाला पूरा, ठीक है। तीन चीजें चाहिएगी तभी हो पाएगा ये तो, ठीक है। अब वो तीन चीजें कौन कौन सी हैं, देखो एक चीज तो आपको पहले से ही पता है कि जो डीबी है वो एसी के बराबर है। कैसे, देखो आप एक बारी आपने फर्स्ट पार्ट में लिखा था ना ये कि जो आपके पास डीबी है वो एसी के बराबर है। अब आप इसको वन मान लो, तो हमने कहा था ना यहाँ लिख देते हैं और जब आगे जरूरत होगी तो उसको यूज कर लेंगे। तो चलिए अब आपको पता चल गया ना हमने वहां पर क्यों निकाला ये, तो समीकरण एक से मिल गया। दूसरा एक और चीज आपको पता है वो क्या, कि जो डीबीसी है वो एसीबी के बराबर है। क्यों, क्योंकि ये दोनों ही कोण नब्बे डिग्री के हैं। एक तो पहले से ही दिया था, एक अभी मैंने दूसरे वाले पार्ट में सिद्ध किया है, ठीक है। अब एक चीज रह गई, तो बीसी जो है वो सीबी के बराबर है, तो ये दोनों बराबर क्यों है, क्यों, क्योंकि ये उभयनिष्ठ है, दोनों में ही है ये, ठीक है। तो इसका मतलब त्रिभुज डीबीसी जो है वो आपके पास सर्वांगसम हो गया त्रिभुज एसीबी के। और कौन सी कसौटी लगाई हमने, एस ए एस, दो भुजा और एक कोण लगाया, ठीक है। अब बात करते हैं फोर्थ वाले की। देखो उसमें आपसे कह रहे हैं कि सीएम को सिद्ध करो कि वो हाफ है एबी के, ठीक है। देखो अभी आपने किया है कि जो त्रिभुज है आपके पास डीबीसी वो सर्वांगसम है किसके, त्रिभुज एसीबी के। तो इसका मतलब अगर मैं आपसे बोलूं कि एबी जो है वो डीसी के बराबर होगा सीपीसीटी से, तो सही है ये बात। तो जब दोनों त्रिभुज सर्वांगसम है तो इसकी सारी सम्मुख भुजाएं आपस में बराबर होंगी। तो चलिए ये मैंने लिख दिया। अब देखो एबी को तो मैंने एबी रहने दिया और इस सीडी को, इसको पता है मैंने क्या किया, इसको मैंने टू सी एम लिख दिया। अब वो कैसे लिखा टू सी एम, तो देखो आपको पता है ना कि जो ए बी है वो डी सी के इक्वल है, और डी सी है क्या आपके पास, डी एम प्लस सी एम, और डी एम और सी एम तो बराबर बराबर है, तो मैंने इस डी एम की जगह भी सी एम लिख दिया। तो ए बी कितना आ गया आपके पास टू सी एम। तो आपको पता चला ये मैंने कहाँ से निकाला, ठीक है। तो मैंने समझाने के लिए यहाँ लिख दिया है। तो बस C M is equals to half A B.
और आपको यही तो सिद्ध करना था इसके अंदर, तो ये आपका यहाँ पर सिद्ध हो गया, ठीक है ना। तो इस क्वेश्चन में चार पार्ट थे, तो एक एक पार्ट आप अगर आसानी समझ समझ के करोगे तो चारों ही आपस में एक दूसरे से रिलेटेड है, ठीक है। चलिए अब कौन सा क्वेश्चन करते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्स। तो देखो यहाँ पर आपसे वो क्या कह रहे हैं, त्रिभुज ए बी सी एक समद्विबाहु त्रिभुज है जिसमें A B is equal to A C है। भुजा बी ए बिंदु डी को डी तक इस प्रकार बढ़ाई गई है कि ए डी जो है वो ए बी के बराबर है। दर्शाइए कि कोण बी सी डी एक समकोण है। देखो आपसे कह रहा है कि जो ये ए बी सी है ना, ये एक समद्विबाहु त्रिभुज है। कौन सा वाला त्रिभुज, ये छोटे वाला, इसकी दो भुजाएं बराबर दे रखी है, ठीक है। अब देखो जब दो भुजाएं बराबर हैं तो इसका मतलब जो इसके सम्मुख कोण है वो भी बराबर होंगे, होंगे नहीं होंगे। उसी तरीके से आपसे कह रहे हैं कि यहाँ पर ए डी जो है वो सी डी के इक्वल है, इस वाले में, ठीक है ना। अब जब दो भुजाएं इसकी भी बराबर हैं तो इसका मतलब क्या होगा यहाँ पर, तो इसका मतलब तो इसके भी जो हमारे पास जो कोण है वो बराबर होंगे, होंगे नहीं होंगे। तो अब हम बताए क्या करते हैं, वही वाली वो लगाते हैं, कौन सी, जो सम्मुख भुजाओं के जो कोण होते हैं, सम्मुख कोण वो बराबर होते हैं अगर वो बराबर हो तो। चलिए करते हैं, अब हम इसको करेंगे कैसे। देखो सबसे पहले मैंने यहाँ पर त्रिभुज लिया, कौन से त्रिभुज की बात की मैंने, अपने ए बी सी की, इस छोटे वाले की। इसमें मुझे पता है कि जो ए बी है वो ए सी के बराबर है, ये आपको दिया है। और जब ये बराबर है तो फिर कोण, ये वाले दोनों कोण बराबर होंगे। कोण ए बी सी जो है वो बराबर होगा किसके, कोण ए सी बी के, ठीक है ना। तो यहाँ लिख देते हैं हम बराबर भुजाओं के सम्मुख कोण, ठीक है। अब हमने इसको यहीं पर छोड़ देते हैं। अब हम दूसरा त्रिभुज लेते हैं, कौन सा, ए सी डी, ये वाला त्रिभुज। अब देखो इसमें आपको ना ये वाली दोनों भुजाएं बराबर दी हैं, लेकिन आपको तो पहले से पता है ना कि जो ए बी है वो ए सी के बराबर है, तो इसका मतलब फिर ए डी जो है वो भी ए सी के बराबर होगी, है ना। जब आपको A D is equals to A B दे रखी है और ए बी जो है वो ए सी के बराबर भी दे रखी है, तो फिर तो ए डी भी ए सी के बराबर हुई ना। अब जब ये दोनों भुजाएं आपके पास बराबर हैं तो फिर कोण ए सी डी वो भी बराबर होगा ए डी सी के। और रीजन में आप क्या लिखने वाले हो, सेम यही रीजन लिखने वाले हो, बराबर भुजाओं के सम्मुख कोण। तो ये वाला जो कोण है और जो ये वाला कोण है ये दोनों बराबर होंगे, ठीक है। अब हम बात करते हैं कौन से त्रिभुज की, बी सी डी की, पूरे बड़े वाले त्रिभुज की। ये वाला जी। अब आपको पता है इसमें जो तीनों कोण है, एक आपके पास ए बी सी हो गया, एक आपके पास बी सी डी हो गया और एक आपके पास ए डी सी हो गया। ये तीनों आपके पास 180 डिग्री के होंगे। ये वाला कोण हो गया, ये पूरा कोण हो गया और ये वाला कोण हो गया। होंगे नहीं होंगे? तो चलिए थोड़ा सा चेंज करते हैं इसको। मैंने पता है क्या किया, इस ए बी सी की जगह ये लिख दिया ए सी बी, लिख सकती हूँ क्योंकि अभी मैंने ऊपर ही तो किया है कि ये दोनों बराबर है। और देखो जो ये बी सी डी ये वाला कोण है, ये दो भागों में बटा हुआ है, एक भाग ये और एक भाग ये है। तो इसको मैंने दोनों भाग इसके लिख दिए, एक तो ए सी बी लिख दिया और एक मैंने क्या लिख दिया, ए सी डी लिख दिया, ठीक है। और इस वाले कोण को ए डी सी को मैंने ए सी डी लिख दिया, लिख सकती हूँ क्योंकि यहाँ पर मैंने इन दोनों को बराबर किया है, is equals to 180 degree, ठीक है। अब देखो दो बार आपके पास ए सी बी है तो मैंने इनको यहाँ टू ए सी बी लिख दिया, और दो बार ए सी डी है तो टू ए सी डी लिख दिया, is equals to 180 degree. अब यहाँ से टू मैंने उभयनिष्ठ किया तो ये आ गया, ठीक है। अब देखो ये दोनों ए सी बी ये वाला कोण और ए सी डी ये कोण दोनों मिलके तो ये बी सी डी बन रहे हैं, और ये टू जो है यहाँ डिवाइड का इधर आ मल्टीप्लाई का इधर आके ये डिवाइड का हो गया, तो बी सी डी कितना आ गया 90 डिग्री। और आपको यही तो सिद्ध करना था, यही तो दर्शाना था ना कि जो बी सी डी है वो एक समकोण है, तो ये आपका समकोण आ गया, ठीक है। तो इसी के साथ ये worksheet 74 खत्म होती है। अब वर्कशीट नंबर 75 जो है वो हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो आप इसे लाइक जरूर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you.